Hello my dear students, आज हम पढ़ने वाले हैं नाइन्थ क्लास का सेकंड चैप्टर, जिसका नाम आपका रहेगा is matter around us pure, यानी कि हमारे आसपास के जो पदार्थ है वो शुद्ध है। क्लियर है? इस चैप्टर को हम करने वाले हैं और इस चैप्टर के अंदर हम देखने वाले हैं क्या-क्या चीजें रहेगी, किस प्रकार से बहुत सारी चीजें आपको इस चैप्टर के अंदर हमें सीखने के लिए मिलेगी। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे कि जो मैटर है वो हम किसको बोलते हैं, यानी कि कौन होगा। देखो प्रीवियस क्लास के अंदर भी हम मैटर के बारे में थोड़ा डिस्कस कर चुके हैं। हमने बताया था कि जो क्या कर रहा है, जिसका खुद का एक मास है और एक स्पेस ऑक्यूपाई यहाँ पे कर रहा है। अभी जो बात आ रही है वो ये आ रही है कि जो भी आपका मैटर है, ठीक है, pure matter means that the constituents particle of the substance are the same in their chemical properties, यानी कि कोई भी मैटर जिनकी भी आपकी यहाँ पे केमिकल प्रॉपर्टी होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बोला जाता है कि हर वो मैटर आपका प्योर आपको देखने के लिए मिलेगा। अब वो प्योर है नहीं है, वो किस तरीके से आप क्या चीजों को यहाँ पे देखने का काम करेंगे, उन चीजों के ऊपर हम यहाँ पे देखते हैं। अब सवाल यहाँ पे ये आ जाता है कि जो मैटर है हम इसको किस तरीके से डिफाइन करने का काम करते हैं, एक बार उन चीजों को आप यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले मैटर आ जाता है, ये, ये लिख दिया हमने मैटर। मैटर क्या हो जाएगा आपका, सॉलिड, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ठीक है, कुछ भी हो सकता है। क्लियर है? मैटर आपका कुछ भी हो सकता है, वो सॉलिड हो सकता है, वो लिक्विड हो सकता है, वो आपका यहाँ पे गैस हो सकता है। क्लियर है? अब इसके अंदर हमने डिवाइड कर दिया इसको दो पार्ट्स के अंदर। पहला हो जाएगा आपका प्योर सब्सटेंस, ठीक है, और दूसरा हो जाएगा आपका मिक्सचर यानी कि मिश्रण। ठीक है, ये आ गया शुद्ध पदार्थ और ये आ गया मिक्सचर यानी कि मिश्रण। इस तरीके से हम क्या चीजों को देखने का काम करते हैं। इसके बाद हमने क्या किया कि जो आपका प्योर सब्सटेंस है इसको डिवाइड कर दिया, पहला एलिमेंट के अंदर, तत्व के अंदर, और दूसरा कंपाउंड के अंदर यानी कि यौगिक के अंदर। इस तरीके से हमने इसको क्या है डिवाइड करने का काम कर दिया है। इसी तरीके से जो मिक्सचर है वो आपका डिवाइड हो गया एक होमोजीनियस के अंदर और दूसरा हेट्रोजीनियस के अंदर। इस तरीके से दो पार्ट्स के अंदर हमने इसको डिवाइड करने का काम यहाँ पे कर लिया है। अब अगर हम बातें करें एलिमेंट की, एलिमेंट आपका आगे चल के फर्दर डिवाइड हो जाता है मेटल के अंदर, नॉन मेटल के अंदर और मेटलॉइड्स के अंदर और नोबल गैसेस के अंदर। क्लियर है? इस तरीके से हमने फर्दर इसको क्या डिवाइड करने का काम कर लिया है। अब इस क्लास के अंदर हम एक एक करके सभी चीजों को हम पढ़ने का काम करेंगे कि आपका प्योर सब्सटेंस कौन से है, एलिमेंट कौन है, कंपाउंड कौन है, होमोजीनियस कौन है और हेट्रोजीनियस कौन है। इस चैप्टर के अंदर हम ब्रीफ में इन चीजों को देखने वाले हैं और देखने का काम हम यहाँ पे करेंगे। ठीक है, चलो आगे हम देखते हैं इसी क्लास के अंदर कि किस तरीके से चीजें यहाँ पे क्या बताई गई है, तो वो आप देखिएगा। देखो अब ये पूरा का पूरा हमने फ्लो चार्ट यहाँ पे देख लिया। सबसे पहले बात आती है किसकी, प्योर सब्सटेंस की। क्लियर है कि आप प्योर सब्सटेंस यहाँ पे किसको कह दोगे, प्योर सब्सटेंस की यहाँ पे बातें हो रही है। कहता है pure substance consist of a single type, single type of particle. कहता है जो भी आपका प्योर सब्सटेंस है वो किससे मिलके बना होगा, सिर्फ और सिर्फ आपके सिंगल टाइप के पार्टिकल से मिलके बना होगा। ठीक है, Irrespective of the source, a pure substance will always the same characteristics property. और जो भी उसके पार्टिकल होंगे, अगर आप एक पार्टिकल को भी उठा के देखो, जो प्रॉपर्टी आपके पूरे सब्सटेंस की है वो प्रॉपर्टी हर एक पार्टिकल की आपको यहाँ पे नजर आएगी। क्लियर है? और अगर ऐसा होता है तो आप कह दोगे कि ये हमारा क्या है, एक प्योर सब्सटेंस है। ठीक है, किस तरीके से, चलो हम यहाँ पे बातें कर लेते हैं। देखो किस तरीके से यहाँ पे बताने का काम किया गया है। यहाँ पे देखो, अगर मैं करैक्टरिस्टिक्स की बातें करूँ प्योर सब्सटेंस के अंदर, तो आप इसको क्या है फर्दर थ्री टू फोर पार्ट्स के अंदर क्या डिवाइड कर सकते हैं कि आप किसको कहोगे यहाँ पे कि एक प्रकार का प्योर सब्सटेंस है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे ये है कि जो भी आपका प्योर सब्सटेंस होगा वो एक होमोजीनियस नेचर का होगा। ठीक है, एक कैसा होगा, होमोजीनियस नेचर का होगा। क्लियर है। दूसरा, अगर यहाँ पे बातें करें हम प्योर सब्सटेंस की, तो इसके अंदर क्या होगा, वन टाइप ऑफ एटम या फिर मॉलिक्यूल। जो भी इसके अंदर एटम या मॉलिक्यूल होंगे वो सिर्फ एक ही टाइप के होंगे, एक से ज्यादा टाइप के आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। ठीक है, तीसरी बात क्या कहता है कि जो भी आपका प्योर सब्सटेंस होगा उसकी एक फिक्स्ड कंपोजिशन होगी, एक फिक्स कंपोजिशन के अंदर आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। तीसरा कहता है कि जो भी प्योर सब्सटेंस आपका होगा उसके अंदर फिक्स डेंसिटी होगी, मेल्टिंग पॉइंट होगा और बॉइलिंग पॉइंट होगा। ये सारी चीजें आपकी फिक्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है, अगर ये सारी करैक्टरिस्टिक्स सारी कंडीशन को फुलफिल कर रहा है तो आप यहाँ पे कह दोगे कि ये हमारा एक प्योर सब्सटेंस है। किस तरीके से, चलो आगे हम चीजों को यहाँ पे देखने का काम करते हैं। देखो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ। अब दो चीजें हमने यहाँ पे देखी कि हम बातें कर रहे थे प्योर सब्सटेंस की। ठीक है, प्योर सब्सटेंस के अंदर आप यहाँ पे बातें कर लेते हैं कि हमने यहाँ पे क्या लिया, गोल्ड ले लिया। ठीक है, हमने क्या लिया एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, गोल्ड ले लिया। ठीक है, गोल्ड ले लिया। ओके, अब आप देखो गोल्ड का कोई भी एक पार्टिकल होगा या पूरा का पूरा पार्टिकल आपका होगा तो इसके अंदर क्या है, वो सारा गोल्ड का ही बना होगा, गोल्ड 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 गोल्ड। ठीक है, जिस तरीके से ये हो गया, ये पूरा का पूरा किसका बना है, आपका गोल्ड का बना होगा। क्लियर है, पूरा गोल्ड गोल्ड से मिलके क्या है बना होगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे बातें करूँ वाटर की, ये क्या है आपका H two O water, water यानी कि पानी। पानी की अगर हम बातें करें तो ये किससे मिलके बना है, एक तो यहाँ पे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और दूसरा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन। ठीक है, तो यहाँ पे दो प्रकार के आपको एटम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएँगे। तो क्या आप कह दोगे कि वाटर एक प्रकार का आपका यहाँ पे प्योर सब्सटेंस है? तो आप कहोगे कि सर नहीं, ये आपका प्योर सब्सटेंस नहीं है। मैं ऐसे बात नहीं कर रहा कि आप कहोगे कि सर पानी तो हमारा प्योर होता है, ठीक है, हमारी गंगा जमुना सरस्वती सब प्योर है। तो मैं केमिस्ट्री की लैंग्वेज में यहाँ पे बातें कर रहा हूँ कि आप वाटर को यहाँ पे प्योर नहीं मान सकते। प्योर कौन होगा आपका, गोल्ड। गोल्ड के अंदर क्या होगा कि एक ही प्रकार के एलिमेंट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, ठीक है, आयरन हो गया, इस तरीके से। ठीक है, ये सब एग्जाम्पल आ जाएँगे किसके, आपके प्योर सब्सटेंस के। प्योर के अंदर हमने देखने का काम किया कि एक ही प्रकार के सब्सटेंस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएँगे, इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका क्या आ जाएगा, गोल्ड यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, जिसके अंदर आप केमिकल कंपोजिशन के अंदर देख सकते हैं कि प्योर सब्सटेंस किस तरीके से क्लासिफाई किया जाता है, वो चीजें हमने यहाँ पे देखने का काम कर लिया। आई होप आप लोगों को ये बातें समझ आ गई होगी। ठीक है, चलो आगे हम देखने का काम करते हैं इसी के अंदर।
ठीक है, अब बात थी यहाँ पे किसकी, एलिमेंट की, ठीक है। तो एलिमेंट के एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये हमने देखा कि जो आपका प्योर सब्सटेंस था, प्योर सब्सटेंस के अंदर हमने क्या बातें देख ली कि केमिकल जो कॉम्पोजिशन है सब्सटेंस की क्लासीफाई करती है किसके अंदर, एलिमेंट के अंदर और कंपाउंड के अंदर। अब बात आती है सबसे पहले किसकी, एलिमेंट की। एलिमेंट क्या होगा, ठीक है, और किसको हम यहाँ पे एलिमेंट क्या देंगे। ये कहता है कि it is a basic form of matter can not be broken down into simpler substance by chemical reaction, ठीक है। कहता है कि आपका एलिमेंट कौन होगा जिसको आप केमिकल या फिजिकल या किसी भी प्रकार की प्रोसेस लगा के उसको ब्रेक डाउन ना कर सको, उसके और टुकड़े यहाँ पे ना कर सको कि हाँ भी इससे ये अलग पदार्थ क्या है निकल के आ गया है। तो आप चाहे फिजिकल मेथड लगाओ, चाहे केमिकल मेथड लगाओ, कुछ भी लगाओ, जो सब्सटेंस है उसके सेम सब्सटेंस के पार्टिकल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, चाहे आप जितने भी टुकड़े कर लो और किसी भी प्रकार की प्रोसेस यहाँ पे क्या है करने का काम आप कर सकते हो। कहता कि अगर मैं बातें करूं अपनी पूरी पीरियोडिक टेबल की, तो पूरी पीरियोडिक टेबल के अंदर जो एलिमेंट की संख्या है एट परसेंट, ठीक है। तो अगर मैं बातें करूं हंड्रेड के अंदर से तो बानवे एलिमेंट आपको नेचुरली मिल जाएंगे और बाकी जो है वो मैन मेड है, यानी कि हमारे द्वारा बनाए हुए, ठीक है। इस तरीके से चीजें हमें इसके अंदर देखने के लिए मिल जाती है। और ये बातें कर रहा है किसकी, ये बातें कर रहा है जी यहाँ पे हमारे एलिमेंट की, ठीक है, एलिमेंट की। और एलिमेंट के अंदर अगर चीजें और देखी जाए यहाँ पे तो क्या कहता है कि इसके अंदर जो मेजोरिटी है, ठीक है, एलिमेंट आप किसको कहोगे, ठीक है, तो मेजोरिटी के अंदर क्या कैसे मिलेंगे आपको, सॉलिड मिलेंगे, ठीक है। और जो इलेवन एलिमेंट है इसके अंदर वो आपको गैसियस फॉर्म के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे, कहां पे, रूम टेम्परेचर के ऊपर। लेकिन दो एलिमेंट ऐसे भी है इसके अंदर जो आपको लिक्विड फॉर्म के अंदर मिलेंगे, एक हो गया मरकरी और दूसरा हो गया ब्रोमीन। देखो बेसिक बेसिक बात मैं बता रहा हूं, इसने कहा कि इसके अंदर जो मेजोरिटी आपको मिलेगी वो कैसे मिलेगी, सॉलिड, ठीक है। मोस्टली कैसे मिलेंगे एलिमेंट आपको, सॉलिड मिलेंगे, क्लियर है, ये बात इसने कही। इनमें से ग्यारह एलिमेंट ऐसे हैं जो आपको गैस की फॉर्म में भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो दूसरा एलिमेंट किसके अंदर मिल गया आपको, गैस की फॉर्म के अंदर। तीसरा कहता है कि कुछ ऐसे भी है जो आपको रूम टेम्परेचर के ऊपर लिक्विड में मिल जाएंगे, और ऐसे कितने बताए इसने, दो, एक तो मरकरी और दूसरा ब्रोमीन, ठीक है। अब बातें करें गैलियम और सीजियम की, ये भी आपको लिक्विड फॉर्म के अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। अगर इनका टेम्परेचर आप स्लाइटली क्या है चेंज करो, थोड़ा बहुत रूम टेम्परेचर के ऊपर आपका डिफरेंस आएगा, तो ये आपको लिक्विड फॉर्म के अंदर क्या देखने के लिए मिल जाएंगे। ये बातें हमने इस तरीके से की। अभी एक बार देख लेते हैं हम थोड़ा सा इसके अंदर कि एलिमेंट के बारे में ये क्या हमें बताने का काम यहाँ पे कर रहा है, ठीक है। देखो अब इसने क्या कहा, जो भी एलिमेंट होगा, जैसे मैं प्योर सब्सटेंस की बात कर रहा हूं, तो प्योर सब्सटेंस के अंदर क्या था कि वो एक ही प्रकार के पार्टिकल से मिलके बने थे। तो यहां पे जो हमने गोल्ड का एग्जांपल लिया है, ये भी एक, एक प्रकार का क्या है, एलिमेंट है। इसके अंदर जितने भी पार्टिकल होंगे वो एक ही प्रकार से क्या है यहाँ पे मिलके बने होंगे। तो हम कह देंगे कि गोल्ड क्या है, एक प्रकार का एग्जाम्पल है किसका, एलिमेंट का। सर इसके अलावा और कौन हो सकते हैं एलिमेंट, तो यहाँ पे आ जाएगा हाइड्रोजन, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा हीलियम, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा लिथियम, ठीक है, ऐसे ऐसे बहुत सारे जितने भी पीरियोडिक टेबल के अंदर है वो सब आप कह सकते हो कि सर ये एलिमेंट का पार्ट है, क्योंकि जितने भी है, देखो हाइड्रोजन है तो वो सिर्फ किसके, किससे मिलके बना है, हाइड्रोजन से ही मिलके बना है, ठीक है। लिथियम है किससे मिलके बना है, सिर्फ लिथियम से मिलके बना है। गोल्ड है किससे मिलके बना है, सिर्फ गोल्ड से मिलके बना है, ठीक है। यानी कि सिंगल टाइप्स ऑफ पार्टिकल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, और वो सब किससे मिलके बने हैं, आपके सिर्फ और सिर्फ एलिमेंट से मिलके बने हैं। यानी कि यहाँ पे जितने भी पार्टिकल आपको देखने के लिए मिलेंगे सब आपको किसके, किससे मिलके बने होंगे, सिंगल पार्टिकल से मिलके यहाँ पे बने होंगे। आप कह दोगे कि ये सर हमारा एलिमेंट है, ये आपका इस तरीके से देखने के लिए हमें मिल जाएगा। ओके, आगे समझो इसके अंदर, ठीक है। अब कहता है कि जो आपका एलिमेंट है वो एक प्रकार से मैटर है, ठीक है, वो क्या एक प्रकार से मैटर है। आपने कहा सर ऐसे कैसे, ठीक है, तो देखो सॉलिड की अगर यहां पे बातें की जाए तो यहां पे बताया कि 100 के अंदर से, ठीक है, 92 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो आपके नेचुरली है, नेचुरली अकरिंग कर रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं जो मैन मेड है। तो इनके अंदर से बहुत सारे ऐसे हैं जो आपके सॉलिड है, जैसे मैं आयरन की बातें करूं, ठीक है, मैं गोल्ड की बातें करूं, मैं सिल्वर की बातें करूं, ठीक है, ये सारे ये कैसे है, ये आपको सॉलिड फॉर्म के अंदर मिल जाएंगे। लिक्विड के अंदर अगर बातें करें तो अभी हमने देखा मरकरी, ठीक है, मरकरी, ठीक है, या फिर ब्रोमीन, ब्रोमीन, ये कैसे थे, ये आपको लिक्विड स्टेट के अंदर क्या देखने के लिए मिल जाएंगे। गैस की बातें करें, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ऐसी कम से कम भी आपकी 11 गैसेस, ठीक है, ऐसी कम से कम आपकी 11 गैसेस जो किसकी फॉर्म में आपको देखने के लिए मिलेगी, वो आपको यहाँ पे एक तरीके से गैसियस फॉर्म के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है जी, तो हमने देखा कि आपके सॉलिड भी है, लिक्विड भी है, गैस भी है, इस तरीके से हमें क्या चीजें देखने के लिए इसके अंदर मिल जाती है। ठीक है, तो ये चीजें हमने यहाँ पे पीछे भी देखी थी, ठीक है, कि सॉलिड हो गए थे आपके, और यहाँ पे टू एलिमेंट ऐसे भी देखे थे जो रूम टेम्परेचर पे कैसे थे आपके लिक्विड फॉर्म के अंदर थे, और कुछ ऐसे थे जो गैसियस के अंदर थे। तीनों चीजों हमने यहाँ पे क्या देखने का काम कर लिया है। ओके, <coughs> अब सवाल यहाँ पे आता है कि अगर मैं एलिमेंट की बातें करूं तो एलिमेंट आपका यहाँ पे हम क्लासिफाई कर लेते हैं किस किस के अंदर। एक रहेगा आपका यहाँ पे मेटल, ठीक है, दूसरा रहेगा नॉन मेटल और तीसरा रहेगा मेटलॉइड्स, ठीक है। अब सवाल यहाँ पे आ जाता है कि सर मेटल क्या होगा, ठीक है, इसके बाद में नॉन मेटल आपका क्या होगा और मेटलॉइड्स आपका क्या होगा। तीनों के बारे में एक एक करके हम क्या देखने का काम करेंगे इसी क्लास के अंदर कि आपका मेटल क्या होगा, नॉन मेटल क्या होगा और मेटलॉइड्स क्या होगा, इनके अंदर हम यहाँ पे बातें कर लेते हैं। तो देखो ये आ गई जी आपकी एक पीरियोडिक टेबल, ठीक है। पीरियोडिक टेबल के अंदर आपको अलग अलग तरीके से तीन कलर यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे एक ब्लू कलर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, जो ब्लू कलर है वो रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, मेटल को। ये सब के सब आपको क्या दिखाई दे रहे हैं, मेटल दिखाई दे रहे हैं। दूसरा है आपका यहाँ पे आ, थोड़ा सा आप कह दो स्काई ब्लू टाइप के कलर का आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, ये वाला कलर, ये वाला कलर, ठीक है, ये पूरा का पूरा क्या है, किसको रिप्रेजेंट करने का काम कर रहा है, नॉन मेटल को। पहला कौन सा था, ब्लू कलर, ये देखो ये पूरा ब्लू कलर आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। ब्लू कलर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मेटल को रिप्रेजेंट करने का काम कर रहा है। स्काई ब्लू टाइप का जो है वो किसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करने का काम कर रहा है, नॉन मेटल को। देखो ये सारे, ये सब क्या है आपके नॉन मेटल की कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं, नॉन मेटल की कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। तीसरा कलर है मेटलॉइड्स, तीसरा कलर है आपका मेटलॉइड्स। देखो ये पूरी हायरार्की बन रही है इस तरीके से, ठीक है। ये किसके अंदर आ जाएंगे, ये आ जाएंगे आपके मेटलॉइड्स के अंदर, ठीक है भाई। ये आपका इस तरीके से हमें देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये किसके अंदर आ गया आपका, मेटलॉइड्स के अंदर देखने के लिए हमें मिल जाएगा। तो एक एक करके हम सबके बारे में बातें करने का काम करेंगे कि मेटल क्या होते हैं, नॉन मेटल क्या होते हैं और मेटलॉइड्स क्या होते हैं, सबके बारे में हम यहाँ पे बातें करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पे मेटल क्या होगा या मेटल हम किसको कहेंगे या किस तरीके से यहाँ पे चीजें क्या हमें देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। <clears throat> देखो अब कहता है कि जो भी मेटल होगा, मेटल की अलग अलग प्रॉपर्टी आपको यहां पे देखने के लिए मिलेगी। सबसे पहले जो प्रॉपर्टी यहां पे बात की जा रही है कि जो भी मेटल होगा ये कैसा होगा, लस्चर होगा, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा, लस्चर होगा। लस्चर का मतलब क्या है, शाइनिंग आपको यहां पे देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। किस तरीके से, जैसे कि आप गोल्ड की बातें कर लो, ठीक है, जो भी आपकी गोल्ड की चीजें हैं वो कैसी है, आपको चमकती हुई नजर आएगी, ठीक है, चमकती हुई नजर आएगी। तो उसके अंदर क्या होता है, लस्चर, यानी कि शाइनिंग होती है, चमक होती है उसके अंदर। जो भी गोल्ड होगा वो चमकेगा, चमक होगी उसके अंदर, पहली प्रॉपर्टी ये आ जाती है। दूसरा कहता है कि जो भी आपका मेटल होगा वो आपका गुड कंडक्टर होगा, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। उसके अंदर से बड़ी आसानी से क्या है आपकी इलेक्ट्रिसिटी और हीट दोनों ही पास आपकी हो सकती है। Good conductor of heat and electricity, उष्मा भी आपको देगा और इलेक्ट्रिसिटी भी आपकी पास हो जाएगी इन दोनों के अंदर, ठीक है। इस तरीके से हमें चीजें यहां पे देखने के लिए मिल जाती है। तीसरा कहता है <coughs> कि ये मोस्टली आपको सॉलिड स्टेट के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। जो भी मेटल होंगे वो मोस्टली आपको क्या है, सॉलिड स्टेट के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है।
लेकिन इनमें से कुछ एक आध है, जैसे कि मरकरी की अगर मैं यहाँ पे बातें करूं वो आपको लिक्विड स्टेट के अंदर क्या देखने के लिए मिल जाता है, मैंने अभी बातें की है पीछे भी, ठीक है। तीसरा इसके अंदर हम देखने के लिए मिलता है कि ये कैसे होते हैं, डक्टाइल होते हैं। डक्टाइल का मतलब क्या है कि इनको पीट पीट के वायर की फॉर्म यहाँ पे दी जा सकती है। जैसे मैं गोल्ड की अगर बातें करूं तो कहते हैं गोल्ड को पीट पीट के आप कम से कम भी एक या दो किलोमीटर लंबी, जितनी लंबी यहाँ पे वायर बनाना चाहते हो तो आप वायर यहाँ पे बना सकते हो। क्लियर है। उसी तरीके से तांबा है आपका, ठीक है, या सिल्वर है आपका, तो इनको भी पीट पीट के आप इनकी क्या वायर बना सकते हो बड़ी आसानी से। तो ये डक्टाइल होते हैं थोड़े से, ओके। अच्छा, इसके बाद मैं बातें करूं मेलिएबल होते हैं। मेलिएबल का मतलब क्या है कि इनको पीट पीट के आप शीट भी इनकी क्या बनाने का काम कर सकते हो, मेलेबल नेचर के ये होते हैं, ओके है। अच्छा, और क्या होता है इसके अंदर, ये सोनोरस होते हैं। सोनोरस का मतलब क्या है कि इनके अंदर एक टन की आवाज आती है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे मेटल को किसी दूसरी चीज के साथ में टकराओगे तो यहाँ पे क्या होगा, एक टन का इस तरीके से साउंड क्या है आपका आएगा। तो हम कह सकते हैं कि ये सारी क्वालिटी किसके अंदर आ जाती है, आपकी मेटल के अंदर आ जाती है। अगर कोई चीज मेटल है तो आपको ये ये प्रॉपर्टी उसके अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। पहली कौन सी है, शाइन करेगा। दूसरी कौन सी है, गुड कंडक्टर होगा। तीसरा सॉलिड स्टेट के अंदर मिलेगा, एक्सेप्ट है एक आध, जैसे मरकरी आपका हो गया, ठीक है, वो लिक्विड के अंदर भी मिल सकता है। डक्टाइल होगा, पीट पीट के आप वायर इनकी बना सकते हो। मेलेबल होगा, पीट पीट के आप इनकी चादर शीट बना सकते हो। सोनरस होगा, ठीक है, टन की यहाँ पे क्या आवाज आपको आती हुई नजर आएगी। ये सारी क्वालिटी आपको देखने के लिए मिल जाएगी इन मेटल्स के अंदर, ठीक है। तो हमने यहाँ पे देखा प्रॉपर्टी ऑफ मेटल, मेटल की क्या-क्या प्रॉपर्टी होती है वो हमने यहाँ पे बातें कर ली। अब दूसरे नंबर पे आता है आपका नॉन मेटल्स, ठीक है। नॉन मेटल क्या होगा, देखो नॉन मेटल को बड़ी ही आसानी से आप समझ सकते हो कि जो भी प्रॉपर्टी थी आपके मेटल की, ठीक है, उसी के आगे ना ना लगाते चलो, ठीक है। यानी कि ना ना आप लगाते चलोगे तो आप पहुंच जाओगे किसके पास में, आप नॉन मेटल के पास में पहुंच जाओगे। क्लियर है। अब देखो किस तरीके से, अगर मैं यहां पे बातें करूं नॉन मेटल की तो सबसे पहली बात यहां पे क्या आ जाती है कि ये आपको अलग-अलग वैरायटी ऑफ कलर के अंदर देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। अलग-अलग कलर के अंदर आपको देखने के लिए मिल सकता है। जैसे आयोडीन आपको किसी कलर में मिलेगा, रेड फॉस्फोरस, ठीक है, कार्बन, या फिर यहाँ पे जो सल्फर है वो आपको येलो कलर के अंदर मिल जाता है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के अंदर आपको ये देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहली बात यहाँ पे ये आ जाती है। जब भी मैं मेटल के बारे में बात कर रहा था तो मैंने कहा good conductor of heat and electricity, इसके लिए क्या यूज हो रहा है, poor conductor of heat and electricity. ये पुअर कंडक्टर है किसका, हीट का और इलेक्ट्रिसिटी का। क्लियर है। अच्छा, वहां पे हम बातें कर रहे थे कि उसके अंदर लस्चर था, ठीक है, शाइनिंग थी उसके अंदर, लेकिन यहां पे कोई लस्चर आपको देखने के लिए मिलेगा, नो लस्चर, कोई शाइन नहीं करेंगे भैया। क्लियर है, ये भुरभुरे होंगे, ठीक है, तो कोई शाइनिंग इनके अंदर देखने के लिए नहीं मिलेगी। अच्छा, वहां पे हमने देखा था कि सोनोरस थे, ये कैसे है, नॉट सोनोरस, इनके अंदर कोई टन की आवाज नहीं आने वाली है भाई। क्लियर है। अच्छा, और वहां पे देखा हमने मेटल कैसे थे, मेलिएबल, पीट पीट के आप चादर बना सकते हो। अगर आप इनको पीटोगे तो ये टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे पूरे के पूरे, इनको तोड़ नहीं सकते हो आप, पीट नहीं सकते हो। क्लियर है।
ओके है। अच्छा, तो वहां पे हमने देखा कि वो डक्टाइल भी थे, पर ये डक्टाइल नहीं है। उनके पीट पीट के हम वायर बना सकते हैं, क्या इनको पीट पीट के वायर बना सकते हो? आपने कहा सर बिल्कुल भी नहीं। आपने कहा कि सर बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो आपने कहा सर इनके एग्जाम्पल क्या क्या हो जाएंगे? तो देखो ऑक्सीजन इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, आयोडीन, कार्बन, क्लोरीन, ठीक है, ये सब, ये सब इसके एग्जाम्पल यहाँ पे हो जाएंगे। फटाक से बताओ कि आपको इतनी बातें समझ आई या नहीं आई, जल्दी से बता दो मुझे एक बार। अब हम बातें कर लेते हैं किसके बारे में, अब हम बातें करते हैं यहाँ पे मेटलॉइड्स के बारे में। देखो मेटलॉइड्स के अंदर अगर बातें की जाए तो जब भी पूछा जाए ना कि भाई कि आप, आपको क्या है, मेटल अच्छा लगता है या नॉन मेटल अच्छा लगता है, तो तुम कई बार कंफ्यूज हो जाते हो कि भाई किसकी तरफ जाए, मेटल की तरफ जाएं क्योंकि मेटल से भी काम नहीं चल सकता है, नॉन मेटल की तरफ जाए नॉन मेटल से भी काम नहीं चल सकता है, है या नहीं है? हमें दोनों चाहिए। जब आप कहते हैं ना कि भाई दोनों हाथों में लड्डू रखना, ठीक है, दोनों हाथों में लड्डू रखना, ये भी चाहिए ये भी चाहिए, ठीक है, तो बीच का रास्ता आपको निकालना पड़ता है, और बीच का रास्ता क्या है, मेटलॉइड्स, ठीक है, जो दोनों की प्रॉपर्टी को क्या है यहाँ पे पूरा करने का काम करता है, मेटल की भी और नॉन मेटल की भी। क्लियर है। तो ये कहता है कि इनके अंदर क्या है, कुछ प्रॉपर्टी आपको देखने के लिए मिल जाती है जो मेटल की भी होती है और नॉन मेटल की भी होती है। ऐसे कौन कौन से होंगे, एग्जाम्पल दे रखा है, बोरोन होगा, सिलिकॉन होगा, जर्मेनियम होगा, ये सब, ये सब यहाँ पे एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखे हैं जिनके अंदर आपको मेटल की प्रॉपर्टी भी मिलेगी और नॉन मेटल की भी, और क्या बोल देंगे हम इनको, मेटलॉइड्स बोल देंगे। I hope आप लोगों को बातें समझ आई होगी कि आपका मेटल क्या है और नॉन मेटल क्या है और मेटलॉइड्स क्या है। ये बातें हमने यहाँ पे देखने का काम किया। अब फटाक से बता दो मुझे क्या आपको इतनी बातें रास आई या फिर नहीं आई, ठीक है, तो देखिएगा, ठीक है। देखो ये सारी बातें मैंने बता दी है, यही लिखी हुई है यहाँ पे मेटल के अंदर, ठीक है, कि मेटल के अंदर क्या-क्या चीजें आपको देखने के लिए मिलेगी, ठीक है, क्या-क्या चीजें देखने के लिए नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इस तरीके से अलग-अलग टाइप की ये दे रखे हैं कि इन धातुओं के अंदर क्या होगा क्या नहीं होगा। देखो चमक होगी, अच्छा उष्मा के और हीट के क्या है ये, एक तरीके से इलेक्ट्रिसिटी के अच्छे संवाहक होते हैं, सुचालक होते हैं, ठीक है, बस पारा को छोड़ दो, ओके है। अच्छा ये थोड़े लचीले होते हैं, खींच के आप तार बना सकते हो, हथौड़े से पीट के आप इनकी शीट बना सकते हो। अच्छा टन की इनके अंदर आवाज आती है, एग्जाम्पल कौन हो गया था, सोना हो गया था, लोहा हो गया था, इस तरीके से एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है, ओके ओके, ठीक है। ये इस तरीके से हमने क्या चीजें इसके अंदर देख ली है। अच्छा फिर हमने देखा था यहाँ पे उपधातु, हम्म, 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 ये रह गया इसके बीच में, नॉन मेटल्स, नॉन मेटल्स यहाँ पे आ जाओ, अधातु, ठीक है। अधातुओं के अंदर हमने क्या देखा कि <coughs> एक तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप कलर के आपको देखने के लिए मिलते हैं। अच्छे इनके अंदर हीट की और इलेक्ट्रिसिटी के ये कुचालक होते हैं, इनमें चमक नहीं होती, ना ही ध्वनि इनके अंदर होती और ना ही ये लचीले होते, ठीक है। उदाहरण आ गए थे इसके कौन से, ऑक्सीजन आ गया था, आयोडीन आ गया था, कार्बन आ गया था, इस तरीके से, ठीक है। फिर बातें कर रहे थे मेटलॉइड्स की। मेटलॉइड्स क्या होते हैं, धातु और अधातु जो दोनों से मिलके बनाओ, दोनों के गुण हो इनके अंदर। बोरोन हो गया था, सिलिकॉन हो गया था, जर्मेनियम हो गया था, ये यहाँ पे एग्जांपल आ चुके हैं इनके, ठीक है। ये चीजें हमने यहाँ पे देखने का काम कर लिया। अब बातें करते हैं हम किसकी, कंपाउंड्स की, कि कंपाउंड्स क्या होगा। कहता है कि ये दो या दो से ज्यादा एलिमेंट से मिलकर बना होगा। सीधी सी बात यहाँ पे ये है। एलिमेंट क्या था, सिर्फ और सिर्फ सिंगल चीज थी, सिंगल पार्टिकल से मिलकर बना था। लेकिन अब यहाँ पे क्या कहता है, दो या दो से ज्यादा एलिमेंट को अगर आप ऐड कर दोगे एक साथ तो आपको क्या मिल जाएगा, कंपाउंड मिल जाएगा, ठीक है। और इनके अंदर क्या होगा कि जो भी प्रपोर्शन होगा ना वो क्या कैसा रहेगा, फिक्स रहेगा। ये यहाँ पे मेन बात आ चुकी है कि इनका प्रपोर्शन आपको फिक्स देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, ओके है। अच्छा, अगर आप इनके अंदर दो कंपाउंड आपके दे रखे, अगर आप इनको अलग-अलग करना चाहो आप अलग कर सकते हो, पर आप देखोगे कि दोनों की अलग होने के बाद दोनों की अलग-अलग प्रॉपर्टी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। एक क्या काम करेगा, दूसरा क्या काम करेगा, और कंपाउंड बनने के बाद वो क्या काम करेगा, इस तरीके से हम यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। चलो मैं समझाता हूं आपको किस तरीके से। एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे किसके, आपके कंपाउंड्स के। देखिएगा भाई, कंपाउंड का हमने एग्जाम्पल ले लिया है H two O water, H two O water, water यानी कि पानी, दो चीजों से मिलके बना है। पहला है आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ठीक है, और दूसरा है आपका ऑक्सीजन, ठीक है। देखो हाइड्रोजन की अगर हम बातें करें तो ये क्या करता है, ये फायर, आग लगा सकता है, आग जलाने में सहायक है, ठीक है, ओके, इससे आग जलती है भाई, ठीक है, सहायक नहीं है, आग जलती है। ऑक्सीजन की बातें करें तो ये सहायक है, ये क्या है, फायर में सहायक है, आग जलाने में सहायक है। ये डायरेक्ट आग जलाता है और ये सहायता करता है। दोनों चीजें हमने इस तरीके से क्या देखने का काम किया। अच्छा, हाइड्रोजन को आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि फ्यूचर का फ्यूल कहा जाता है। इन फ्यूचर अगर हमें जरूरत पड़ी तो हम किसका यूज करेंगे, हाइड्रोजन का यूज करेंगे, और उससे क्या है, हम फ्यूल के ईंधन के रूप में इस्तेमाल करेंगे। ऑक्सीजन क्या कर रहा है, सहायता कर रहा है। दोनों की हमने प्रॉपर्टी देखी। लेकिन जब दोनों चीज ऐड हो जाती है और उससे जो वाटर बनेगा, वाटर क्या करता है, आग को बुझाने का काम करता है, आग को यानी कि फायर को बुझाने का काम करता है। क्लियर है? तो हमने यहां पे जाना कि तीनों की जो प्रॉपर्टी है वो डिफरेंट हो चुकी है, यानी कि इनको अगर मैं तोड़ दूं, हाइड्रोजन को अगर मैं तोड़ूं और दूसरा ऑक्सीजन को अगर मैं यहां पे तोड़ूं, तो सीधी सी बात है ये क्या कर रहे हैं, ये आग जला रहा है, ये आग जलाने में सहायक है, पर ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, आग बुझा रहा है ये तो। क्लियर है? तो तीनों की यहां पे हमने देखा प्रॉपर्टी, यानी कि जब मैं तोड़ता हूं तो प्रॉपर्टी अलग है और जब जोड़ता हूं तो प्रॉपर्टी अलग यहां पे आ रही है। क्लियर है? तो इस तरीके से हम यहां देखने का काम किया। अच्छा, दूसरा अगर मैं यहां पे देखूं कि कौन कितने एटम से मिलकर यहां पे बना है, तो देखिएगा अगर मैं यहां पे हाइड्रोजन का मास देखूं तो यहां पे क्या है, वन एटम से मिलकर क्या ये बना है, ओके है। और कितने हो गए यहाँ पे, टू हो गए, ठीक है, यानी कि टू एलिमेंट्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे, किसके, हाइड्रोजन के। क्लियर है? अच्छा, ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का कितना मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पे एक देखने के लिए मिलेगा। अच्छा, ऑक्सीजन के अंदर अगर मैं यहाँ पे देखूं तो क्या आ जाएगा, यानी कि इसका एटॉमिक नंबर कितना, वन होता है, एलिमेंट कितने हैं, टू, तो टू आ गया। अच्छा, ऑक्सीजन का कितना होता है, ऑक्सीजन का होता है आपका, अ, सिक्सटीन और एलिमेंट कितना है, एक, ओके है। तो आप यहाँ पे इसके मास से क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे, ये कितना आ गया एक और ये कितना आ गया आपका एट, यानी कि इसका जो रेशियो बनता है वो कितना बनेगा, वन रेशियो एट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो वाटर अगर आपको बनाना है तो इसका जो रेशियो है कंपाउंड का वो आपको फिक्स मिलेगा वन रेशियो एट। आप कहीं पे भी जाके पढ़ लो, कहीं पे भी जाके क्या है आप इसको समझ लो, वन रेशियो एट के अंदर ही आपको डिवाइड होगा। ऐसा नहीं है ये आप वन रेशियो नाइन लेके और आप वाटर बना सकते हो, तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। आप यहाँ पे वाटर नहीं बना पाओगे। सिंपल सी और साधारण सी बात आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है जी। तो ये समझा हमने किसके अंदर, कंपाउंड के अंदर चीजों को क्या है देखने का काम किया। चलते हैं वापस, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे देख लिया, ओके, ठीक है। आगे देखो, इसके बाद आती है किसकी, मिक्सचर की। मिक्सचर की अगर हम यहाँ पे बातें करें तो मिक्सचर को हम देखने का काम करते हैं कि मिक्सचर क्या होगा, more than more than one kind of pure form of matter, ठीक है। यानी कि मिक्सचर किसका होगा, एक चीज का तो हो नहीं सकता, क्योंकि अगर एक चीज हुआ तो वो तो प्योर ही हो गया, है या नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, मिक्सचर करने के लिए एक से ज्यादा चीजों को यहाँ पे लेना पड़ेगा, तभी आप कह सकते हो कि वो क्या है आपका एक तरीके से मिक्सचर है। किसका हो सकता है ये, such as sea water, minerals, oils, किसी का भी मिक्सचर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल सकता है। कहता है कि जो भी मिक्सचर होगा can not separated by physical process, और आप इस <coughs> आप इस मिक्सचर को यानी कि किसी भी फिजिकल प्रोसेस के द्वारा अलग नहीं कर सकते। Composition of mixture is the same throughout, ठीक है। वो कंपोजिशन हो सकता है कि समान हो, एक जैसी आपको यहाँ पे देखने के लिए आ, मिल सकता है, ठीक है। वो आप कह दोगे कि ये आपका क्या है, मिक्सचर है। तो एक बार हम मिक्सचर को और देखने का काम यहाँ पे कर लेते हैं, थोड़ी सी चीजें और अच्छे तरीके से हमें क्या है समझ आ जाए। तो देखिएगा, अच्छा ये कंपाउंड्स के बता दिए थे इसने कि कंपाउंड्स आपका कौन होगा किस तरीके से, ठीक है। अलग अलग पार्ट यहाँ पे बता दिए थे कि कंपाउंड्स कौन होगा, ठीक है। देखो चलो मैं कंपाउंड के अंदर थोड़ी सी बातें और यहाँ पे बता देता हूँ। कहता है जो भी कंपाउंड होगा वो एक फिक्स प्रोपोर्शन के अंदर होगा, जो मैं बता चुका हूँ, ठीक है। अच्छा ये डिफरेंट हो सकता है एक से, ठीक है, ये भी मैंने अभी बताने का काम किया। कंपाउंड बना था वो क्या था आपका अलग था, और उसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल थे वो आपके अलग थे, प्रॉपर्टी अलग आपको देखने के लिए मिल रही थी, ठीक है। अच्छा ये ऐसा भी हो सकता है कि जो फॉर्मेशन हो रही है उसके अंदर एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है या एनर्जी इवोल्व कर रहा है, दोनों चीजें हमें देखने के लिए यहाँ पे मिल सकती है। चलो अब आगे आओ, मिक्सचर के ऊपर हम चलने का काम करते हैं, ठीक है। देखो मिक्सचर की अगर हम बातें करें तो मिक्सचर के लिए हमने यहाँ पे क्या ले लिया, हमने यहाँ पे लिया भाई वाटर, ठीक है। मिक्सचर क्या हो गया आपका, H two O water, water यानी कि पानी, ठीक है। अब ये दो चीजों से मिलके बना था, ठीक है। दो चीजें कौन कौन सी है, एक तो आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और दूसरा ऑक्सीजन, ठीक है। ये दो चीजें हैं। अब एक चीज देखो, ये दोनों चीजों आपका आपको एनवायरनमेंट में भी तो मिल जाएगी, ठीक है। हाइड्रोजन भी मिल जाएगा एंड ऑक्सीजन भी मिल जाएगी, पर ऐसा तो नहीं है कि आप इन दोनों को मिला के और यहाँ पे वाटर को क्रिएट कर लो, अरे नहीं कर सकते ना। तो यही बात यहाँ पे बताई गई है कि जो मिक्सचर होगा ठीक है, मिक्सचर होगा तो जैसे वाटर है आपका हाइड्रोजन से मिलके बना है, ऑक्सीजन से मिलके बना है, पर ऐसा नहीं है कि इन्वायरमेंट में जो हमारा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है उससे मिला के आप वाटर बना लो, तो ऐसा यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, ऐसा यहाँ पे पॉसिबल नहीं होगा। ठीक है, ये चीजें हमने मिक्सचर के बारे में देखने का काम किया। <coughs> अब बात आ जाती है टाइप्स ऑफ मिक्सचर की। जो मिक्सचर होगा वो आपका बेसिकली दो टाइप के अंदर डिवाइड हो जाता है। दो टाइप के अंदर कौन कौन सा, वो हम यहाँ पे देखने का काम करते हैं। पहला होगा आपका होमोजीनियस मिक्सचर, ठीक है, दूसरा होगा आपका हेट्रोजीनियस मिक्सचर। अब सवाल यह है सर होमोजीनियस मिक्सचर के अंदर क्या होगा और हेट्रोजीनियस मिक्सचर के अंदर क्या होगा। देखो होमोजीनियस का मतलब क्या है, यूनिफॉर्म, ठीक है, यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा, ठीक है। तो आप यहाँ पे किसी भी प्रकार से लेयर नहीं बता सकते कि सर आप ये देखिए इस लेयर में अलग चीज है या फिर इस लेयर के अंदर अलग चीज है। आप यहाँ पे बाउंड्री नहीं बता सकते, लेयर नहीं बता सकते। ये कैसा होगा, यूनिफॉर्म होगा, एक जैसा होगा, उसको हम क्या कहेंगे, होमोजीनियस मिक्सचर कह देंगे। हेट्रोजीनियस के अंदर क्या है, हेट्रो का मतलब अलग हो जाएगा, ठीक है, आप लेयर बता सकते हो। देखो यहाँ पे मैंने लेयर खींच दी कि इससे ऊपर जो है वो अलग सब्सटेंस है और नीचे जो है वो अलग है, ठीक है। हेट्रो का मतलब क्या है कि आप बाय लेयर सेपरेट कर सकते हो, इनको अलग कर सकते हो। ये चीजें हमने देखने का काम किया। अब इसके अंदर एग्जाम्पल देखिए, दो हमने एग्जाम्पल लिए कि सर होमोजीनियस कौन होगा और हेट्रोजीनियस कौन होगा, ठीक है। तो होमोजीनियस को हमने समझने के लिए यहाँ पे एग्जाम्पल लिया किसका, कि हमने यहाँ पे एक जार ले लिया, उसके अंदर हमने वाटर डाल दिया, ठीक है। ये पूरा का पूरा वाटर कंपोनेंट है और इसके अंदर ऐड करवा दिया हमने शुगर। अच्छे से इसको स्टेयर किया <coughs> और थोड़ी देर के बाद ये जब मिक्स हो गया अच्छे से, ये मिक्स हो चुका है। अब हमने आपसे पूछा कि जल्दी से बताइएगा, उस लेयर को आप अलग करने का काम कीजिएगा कि इसके अंदर शुगर कितनी है और वाटर कितना है। तो क्या आप इसको सेपरेट कर सकते हैं? आपने कहा सर बिल्कुल भी नहीं, हम इसको यहाँ पे सेपरेट नहीं कर सकते, हम इसको अलग यहाँ पे नहीं कर सकते। ये चीजें हमने यहाँ पे देखने का काम किया। फटाक से बताओ कि आपको इतनी बातें समझ आई या नहीं आई, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको यहाँ पे अलग नहीं कर सकते। ये कैसा रहेगा आपका, मिक्स रहेगा, इसी के अंदर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। कोई भी बाउंड्री आप यहाँ पे नहीं बता सकते हो। और सॉल्यूशन कैसा हो गया, होमोजीनियस। अब आ जाओ हेट्रोजीनियस के अंदर। हेट्रोजीनियस के अंदर हमने एग्जाम्पल लिया, हमने क्या लिया, कुछ सैंड ले लिया, रेत ले लिया कुछ, और ये यहाँ पे वाटर ले लिया, ठीक है, ओके। अब मैंने क्या किया, इस सैंड को इस वाटर के अंदर डाल दिया, ऐड कर दिया और इसको अच्छे से स्टीयर कर दिया, क्लियर है। अब क्या होगा, एक टाइम के लिए तो ये घुल जाएगा, लेकिन कुछ टाइम के बाद जो सैंड है वो आपकी नीचे बैठ जाएगी और पानी आपका ऊपर रह जाएगा। तो देखो ये बन रही, ये बन चुकी है आपकी लेयर कि इतनी इतनी क्या है आपकी सैंड है, ये क्या है सैंड है, और ऊपर क्या है आपका वाटर है। तो बाय लेयर आप यहाँ पे बता पा रहे हो कि कहां पे सैंड है और कहां पे वाटर है, ओके। <coughs> तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे हेट्रोजीनियस के अंदर क्या है, बाय लेयर हम चीजों को क्या बताने का काम कर सकते हैं, ठीक है। फटाक से बताओ कि आपको इतनी बातें क्लियर हुई या नहीं हुई।
ठीक है, ये हमने देखने का काम कर लिया है टाइप्स ऑफ मिक्सचर को कि किस किस तरीके का मिक्सचर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे क्या है आपको बताने का काम कर दिया है। ओके ठीक है, चलो इसी के अंदर हम आगे देखते हैं एक बार। देखो अब आ जाता है आपका सॉल्यूशन। ठीक है, अब देखो सॉल्यूशन के अंदर अगर हम बातें करें कि पहली बात तो सॉल्यूशन है क्या, तो देखो सॉल्यूशन की अगर हम बातें करें तो सॉल्यूशन क्या होगा, एक होमोजीनियस मिक्सचर यहाँ पे होगा। ठीक है, a solution is a homogeneous mixture of two और मोर सब्सटेंस, दो या दो से ज्यादा सब्सटेंस जो कि होमोजीनियस हो, मिक्स करके आप यहाँ पे क्या बना सकते हो, सॉल्यूशन बना सकते हो। कुछ भी हो सकता है, लेमनॉइड हो सकता है, सोडा वाटर हो सकता है, कुछ भी आप यहाँ पे एग्जांपल ले सकते हो। कंपोनेंट की अगर हम बातें करें तो दो प्रकार के यहाँ पे कंपोनेंट आपके यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। अब दो प्रकार के कंपोनेंट आपके कौन कौन से हैं, देखो एक तो हो जाएगा सॉल्वेंट, दूसरा हो जाएगा सॉल्यूट। और बच्चों को यहाँ पे सबसे ज्यादा समस्या आती है कि सर सॉल्यूट कौन होगा और सॉल्वेंट कौन होगा, तो उसके लिए हम आपके लिए एक डायग्राम लेके आए हैं, आप इसको देख के बड़े अच्छे तरीके से क्या है समझ सकते हो कौन सॉल्यूट होगा कौन यहाँ पे सॉल्वेंट होगा। तो देखो हमने क्या किया, एक ये जार लिया और इसके अंदर वाटर डाल लिया। वाटर की अमाउंट क्या है, कम से कम भी यहाँ पे <clears throat> 300 ml तक आपको वाटर देखने के लिए मिल रहा है। ओके अच्छा, फिर हमने क्या लिया, सोल्ट लिया, और सोल्ट देखो बहुत कम है, बहुत कम है, थोड़ा सा सोल्ट हमने क्या है लेने का काम किया है। तो यहां पे समझो जिसकी अमाउंट कम है क्या है, सॉल्यूट है, जिसकी अमाउंट ज्यादा है सॉल्वेंट है। ठीक है, बात समझ में आई, जिसकी अमाउंट कम है सॉल्यूट है, जिसकी अमाउंट ज्यादा है सॉल्वेंट है। हमने क्या किया, इस सॉल्ट को ऐड किया, इस सॉल्ट को ऐड किया किसके अंदर, सॉल्वेंट के अंदर। देखो अब मैंने ये नहीं कहा कि मैंने सॉल्वेंट को ऐड किया सॉल्यूट के अंदर, ना, मैंने कहा सॉल्वेंट, मैंने सॉल्यूट को ऐड किया है सॉल्वेंट के अंदर और ये बन चुका है आपका सॉल्यूशन। जब आप सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट यानी कि दोनों को ऐड कर दोगे तो मिलने वाला जो कंपोनेंट होगा वो आपका क्या कहलाएगा, सॉल्यूशन कहलाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप यहां पे देख सकते हो कि हमें क्या मिल चुका है, सॉल्यूशन हमें यहां पे मिल चुका है। ठीक है, अब देखो जब भी मैं बातें करूं यहां पे सॉल्यूशन की तो आपको सॉल्यूशन किस किस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल सकता है। सॉल्यूशन आपका अलग अलग प्रकार से हो सकता है। पहली बात तो यह है कि ये कैसा होगा, होमोजीनियस होगा, कोई भी सॉल्यूशन होगा होमोजीनियस होगा। मैंने यहां पे एग्जांपल बता दिया है। ठीक है, आप इस तरीके से यहां पे देख सकते हो। ओके, अच्छा, अब सवाल यहां पे आता है कि जो सॉल्यूशन है इसकी अलग अलग स्टेट आपको देखने के लिए मिल सकती है। कैसे, सॉलिड में देखने के लिए मिल सकता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के अलॉय बनाने का काम करता है, लिक्विड की फॉर्म में देखने के लिए मिल सकता है, जैसे कि सॉफ्ट ड्रिंक बनाते हो आप, अलग अलग मिक्सचर होता है वाटर का और एयर का। ठीक है, अच्छा एयर है, <coughs> डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की एयर आपको यहां पे देखने के लिए मिलती है, जो क्या करती है, एक प्रकार से मिक्सचर यानी कि सॉल्यूशन बनाने का काम करती है। फटाक से बताओ कि आपको इतनी बातें समझ आई या नहीं आई, फिर मैं आगे इन चीजों को एक एक करके क्या समझाने का काम आपको करता हूं। जल्दी से बताओ मुझे एक बार।
ठीक है, चलो आगे देखिए आप। अब देखो अलग-अलग एग्जाम्पल बताए हुए हैं, जैसे सॉलिड के अंदर आपने अलॉय ले लिया था, ठीक है, तो अलॉय आप किस तरीके से बना सकते हो, कहते हैं कि दो या दो से ज्यादा मेटल को अगर आप ऐड करोगे या फिर नॉन मेटल को अगर आप ऐड करोगे, ठीक है, तो आप क्या बना सकते हो, यहाँ पे एक अलॉय बना सकते हो, जैसे ब्रास हो गया, ठीक है, ये मिक्सचर है किसका, अप्रोक्सीमेटली 30% जिंक है और 70% इसके अंदर कॉपर है। दूसरा, ऐसा नहीं है कि ये रेशो फिक्स है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, हो सकता है कि जिंक आपका 31% आ जाए और आपका कॉपर यहाँ पे 69% आ जाए, तो इस तरीके से भी क्या चीजें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकती है, ठीक है, ओके। तो इस तरीके से आप क्या है, यानी कि जो भी आपका सॉल्यूशन होगा वो अलॉय के रूप में सॉलिड यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। इस तरीके से हमने क्या चीजें यहाँ पे देखने का काम कर लिया है। आगे देखो, <coughs> फिर हमने देखा कि जो भी सॉल्यूशन होगा कंपोनेंट क्या होंगे, एक सॉल्यूट होगा, ठीक है, और दूसरा सॉल्यूट होगा, ठीक है, एक सॉल्वेंट और दूसरा सॉल्यूट। सॉल्यूट मैंने बताया कि सॉल्यूट की अमाउंट क्या रहती है, कम रहती है, डिसोल्व इन द सॉल्वेंट, ठीक है, इसकी अमाउंट कम रहती है और हम क्या करते हैं, इसको डिसोल्व, ठीक है, घोलने का काम करते हैं किसके अंदर, सॉल्वेंट के अंदर। क्यों? क्योंकि जो भी सॉल्वेंट होगा उसकी अमाउंट क्या रहती है, ज्यादा रहती है। Dissolve, dissolve the other component in it, यानी कि इसके अंदर हम मिलाने का काम करते हैं, क्योंकि सॉल्वेंट जो है उसकी अमाउंट <coughs> आपको ज्यादा देखने के लिए मिलती है, present in a larger amount. ये लार्जर अमाउंट के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा और ये लेजर क्वांटिटी के अंदर आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। आगे देखो, आगे देखो इसी के अंदर, ठीक है, तो अलग-अलग टाइप के एग्जांपल आप यहाँ पे ले सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एग्जांपल आप यहाँ पे बताने का काम कर सकते हो, ठीक है। ये हमने यहाँ पे देखने का काम कर लिया। एग्जांपल देखो इसके अंदर क्या-क्या हो जाएंगे। देखो एग्जाम्पल देखो यहाँ पे शुगर का और वाटर का आपका सॉल्यूशन हो सकता है, ठीक है। इसके अंदर जो शुगर होगा वो सॉल्यूट होगा, कम अमाउंट है, और वाटर होगा वो आपका सॉल्वेंट होगा, ज्यादा है, ठीक है। Solution of iodine in alcohol, ठीक है, इस तरीके से भी आप क्या है इसको यहाँ पे देखने का काम कर सकते हो, ओके है। तो अलग-अलग टाइप से एग्जाम्पल आप यहाँ पे क्या बना सकते हो और एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अच्छा, सोडा वाटर के अंदर आप देख सकते हो, ये भी आप एग्जाम्पल यहाँ पे क्या है ले सकते हो। अब आती है कि प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशन, अलग-अलग प्रकार से हम क्या है इनके अंदर इनकी प्रॉपर्टी देखने का काम करते हैं। इसके लिए मैंने एक टेबल बनाई है, अलग-अलग से आपको इनकी जो है प्रॉपर्टी नहीं पढ़नी है, एक टेबल बनाई है और उसी के द्वारा हम इसकी क्या है प्रॉपर्टी यहाँ पे देखने का काम करेंगे। देखो किस प्रकार से, देखो जी यहाँ पे आ जाओ, अब यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, properties of solid suspension in colloidal, ठीक है। तो देखो अब मैंने क्या बना लिया है, मैंने यहाँ पे बना लिया है कि एक आपका सॉल्यूशन होगा, दूसरा आपका कोलाइडल होगा और तीसरा आपका सस्पेंशन होगा, ठीक है। अलग-अलग प्रॉपर्टी आपको देखने के लिए मिलती है। सबसे पहले प्रॉपर्टी की बात करें हम पार्टिकल की, जो पार्टिकल होंगे सॉल्यूशन के अंदर वो आयन हो सकते हैं, एटम हो सकते हैं या छोटे मॉलिक्यूल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकते हैं, ये होगा। लेकिन कोलाइडल के अंदर अगर मैं बातें करूं, कोलाइडल के अंदर क्या होगा, लार्ज मॉलिक्यूल होंगे और लार्ज पार्टिकल आपको यहां पे देखने के लिए मिलेंगे। सस्पेंशन के अंदर क्या होगा, इससे भी लार्ज पार्टिकल आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है, और इससे भी ज्यादा बड़े आपको मॉलिक्यूल यहां पे देखने के लिए मिल सकते हैं। <clears throat> आपने कहा सर कितने, तो देखो साइज के अगर पार्टिकल की बातें करें तो सॉल्यूशन का जो साइज पार्टिकल है वो सबसे छोटा होगा, 0.1 से लेकर के 1 नैनोमीटर तक, ठीक है। कोलाइडल का पार्टिकल जो है थोड़ा बड़ा हो गया, किसके कंपैरिजन में, सॉल्यूशन के कंपैरिजन में। सस्पेंशन का और बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे सस्पेंशन का जो पार्टिकल है वो और भी ज्यादा बड़ा यहाँ पे हो जाता है। इसी तरीके से अगर हम देखें इफेक्ट ऑफ लाइट, तो इसके अंदर क्या होगा, नो स्कैटरिंग, किसी प्रकार से आपको क्या देखने के लिए नहीं मिलेगा, टिंडल इफेक्ट आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। टिंडल इफेक्ट क्या होता है अभी हम बातें करेंगे आगे। यहाँ पे क्या टिंडल इफेक्ट आपका शो करेगा, ठीक है, और यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से शो करेगा, बहुत प्रॉपर तरीके से, ओके है। अच्छा, इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी देखो ये क्या रहेगा, स्टेबल रहेगा, डज नॉट सेपरेट, ठीक है, ये अलग यहाँ पे, अ, नहीं होगा क्या ग्रेविटी की वजह से, ओके। यहाँ पे भी ऑलमोस्ट स्टेबल रहेगा, ठीक है, पर इसको क्या सेपरेट नहीं किया जा सकता, ठीक है। ये कैसा होगा, अनस्टेबल होगा और सेडिमेंट्स फॉर्म के अंदर ये आपका अलग यहाँ पे किया जा सकता है। इस तरीके से आप यहाँ पे देखने का काम कर सकते हो। अब बात आ जाती है किसकी, फिल्ट्रेशन की। देखो फिल्ट्रेशन के अंदर अगर हम बातें करें <coughs> तो फिल्ट्रेशन के अंदर देखो जो भी पार्टिकल होगा, अ, particle not retain on filter, ठीक है। आप इसको अगर फिल्टर करना चाहोगे तो इतना बड़ा पार्टिकल है नहीं, ये फिल्टर होगा ही नहीं, ठीक है। Particle not retain the filter, इसके अंदर भी पार्टिकल बहुत छोटा है, ये फिल्टर नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा, पार्टिकल रिटेन ऑन फिल्टर, यहाँ पे आप फिल्टर कर सकते हो। पार्टिकल का साइज बड़ा हो गया तो आप जैसे ही उसको फिल्टर करोगे, छानने का काम करोगे, तो कुछ ना कुछ इंप्योरिटीज के रूप में पार्टिकल आपको ऊपर देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। अच्छा, यूनिफॉर्म की अगर हम बातें करें तो ये कैसा सॉल्यूशन था, ये होमोजीनियस था, लेकिन जो आपका कोलाइडल है वो लाइटली हेट्रोजीनियस आपका आ जाता है, ठीक है। आप बाउंड्रीज यहाँ पे बताने का काम कर सकते हो। और सस्पेंशन तो बिल्कुल ही हेट्रोजीनियस के अंदर आ जाता है, क्योंकि पार्टिकल का साइज बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है और आप इसको, इसकी बाउंड्री को क्या है सेपरेट यहाँ पे कर सकते हो। ये आपका इस तरीके से देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। आगे देखो, अब सवाल यहाँ पे आया था कि सर आपने पढ़ाया हमें कोलाइडल, पर ये कोलाइडल सॉल्यूशन है क्या, हम किसको कहते हैं कोलाइडल सॉल्यूशन। देखो कोलाइडल सॉल्यूशन की अगर हम बातें करें तो बेसिकली तो आपको ये कैसा देखने के लिए मिलेगा, यूनिफॉर्मली क्या है देखने के लिए मिलेगा, एक ही जैसा आपको क्या है देखने के लिए यहाँ पे मिल सकता है। और इसका जो साइज है वो नॉर्मल साइज के आपको देखने के लिए मिलता है। और जब भी आप इसको देखोगे तो आपका ऐसा, ऐसा प्रतीत होगा कि एक होमोजीनियस मिक्सचर है। जब भी आप देखोगे तो ऐसा आपको लगेगा कि ये होमोजीनियस मिक्सचर है, पर ये होमोजीनियस मिक्सचर नहीं है। ये कैसा है, ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, क्योंकि आप इसको सेपरेट कर सकते हो, आप इसको अलग कर सकते हो, ठीक है। अब देखो किस प्रकार से, अब इसके अंदर दो प्रकार के मीडिया हमें देखने के लिए मिलते हैं। कौन कौन से, एक तो आ जाएगा डिस्पर्स फेज और एक आ जाएगा डिस्पर्स मीडियम। अब ये दोनों है क्या, <coughs> अब ये दोनों है क्या, इन चीजों को समझो। हमने क्या किया, ये कोलाइडल सॉल्यूशन ले लिया, ठीक है, एक कोलाइडल सॉल्यूशन हमने यहाँ पे ले लिया, ये कोलाइडल का सॉल्यूशन बनाया। आप इस तरीके से मान सकते हो कि हमने क्या किया, वाटर लिया, वाटर लिया और plus sand, water and sand हमने क्या यहाँ पे लेने का काम किया। क्लियर है। अब ये जो सबसे ज्यादा है, यानी कि जो डिस्पर्स मीडियम है, ठीक है, डिस्पर्शन मीडियम है, ये लिख रखा है डिस्पर्जन, डिस्पर्शन मीडियम, जो डिस्पर्जन मीडियम है वो क्या है, वो वाटर आपका, वो वाटर है। और जो डिस्पर्जन, डिस्पर्स फेज है वो आपका क्या है, सैंड है। डिस्पर्स्ड फेज जो है वो आपका यहाँ पे सैंड है। क्लियर है। इस तरीके से दो चीजें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिली। तो ये कहानी कुछ आपको सिमिलर नहीं नजर आ रही, ठीक है, कि हम पीछे भी तो देख लेते हैं। हमने पीछे क्या देखा था कि एक सॉल्यूट था और एक सॉल्वेंट था। सॉल्वेंट क्या था, जो ज्यादा था, सॉल्वेंट क्या था, जो ज्यादा था, और सॉल्यूट क्या था, जो कम था। यहां पे कम कौन है, तो आपने कहा सर सैंड, ठीक है, कम कौन है, सैंड। ज्यादा कौन है, वाटर। ज्यादा कौन है, वाटर। तो सीधी सी बात है, जो कम है, जो कम है आप उसको क्या कहोगे, डिस्पर्स्ड फेज। जो कम है क्या कहोगे, डिस्पर्स्ड फेज, और जो ज्यादा है उसको क्या कहोगे, डिस्पर्स्ड मीडियम। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को ये बातें समझ आई होगी <coughs> कि डिस्पर्स्ड फेज क्या है और डिस्पर्स्ड मीडियम क्या है, ये बातें आपको यहां पे क्लियर हो चुकी होगी। ओके, आप इस तरीके से क्या चीजों को देखने का काम यहां पे कर सकते हो। चलो आगे हम देखने का काम करते हैं इसी के अंदर। ठीक है, अब देखो हमने कोलाइडल देखा था। अब कोलाइडल क्या है, अपनी डिफरेंट डिफरेंट टाइप से क्या है कैटेगरी बनाने का काम करता है कि किस तरीके से, ठीक है, किस तरीके से। तो देखो सबसे पहले क्या है, डिस्पर्स फेज, फेज क्या था, कम, ठीक है, कम था, सॉल्यूट था, ठीक है। डिस्पर्स मीडियम क्या था, ज्यादा था, डिस्पर्स मीडियम क्या था, जो ज्यादा था। अब कहता है कि इस लिक्विड को अगर मैं गैस के अंदर ऐड करूं, ठीक है, गैस क्या है ज्यादा, लिक्विड क्या है कम, अगर मैं इस लिक्विड को गैस के अंदर कम, गैस के अंदर ऐड करूं तो क्या बन जाएगा, लिक्विड एरोसोल बन जाएगा, ठीक है, लिक्विड एरोसोल बन जाएगा। आपने कहा सर कोई एग्जांपल दीजिए, तो देखो सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है, क्लाउड, बादल आप लोगों ने देखे होंगे, ठीक है, बादलों में क्या है, मोस्टली क्या है, गैस है और उसके अंदर कुछ क्या है, पानी है, तो वो क्या बन गया आपके क्लाउड, ठीक है, या फिर फोग देखा होगा आप लोगों ने, या फिर मिस्ट आपने देखा होगा, ये सब इसी के आपके एग्जाम्पल यहाँ पे आ जाते हैं। दूसरा देखो, कहता है अगर मैं सॉलिड को, गैस के अंदर ऐड कर दूं तो क्या बन जाएगा, एरोसोल बन जाएगा, ठीक है। सॉलिड को अगर गैस के अंदर अगर मैं ऐड कर दूं तो क्या बन जाएगा, एरोसोल बन जाएगा। आपने कहा सर एरोसोल क्या होता है, तो आपने डस्ट देखा है, कई बार आप कुछ काम कर रहे हो और बहुत ज्यादा धूल आपकी क्या उठ गई है, ठीक है, धूल क्या उठ गई है, उसके अंदर क्या है, सॉलिड यानी कि जो डस्ट के पार्टिकल है, और बाकी क्या है, एयर है, बाकी क्या है, एयर है, तो डस्ट, ठीक है। अच्छा स्मोक, <coughs> स्मोक के अंदर भी क्या है, कुछ बहुत ज्यादा अधजले कण हैं जो सॉलिड है आपके, ठीक है, और बाकी क्या है, एयर, और क्या बना दिया उसने, स्मोक यहां पे बना दिया। तीसरा देखो, अब गैस है, गैस के अंदर गैस को हमने ऐड कर दिया किसके अंदर, लिक्विड के अंदर, क्या बन गया, फोम बन गया, ठीक है, फोम बन गया, ओके है। फोम किस तरीके से, आप लोगों ने देखी होगी दूध के अंदर जो क्रीम आती है, क्रीम देखी होगी, ठीक है, वाइप्ड क्रीम, ठीक है, इस तरीके से आप क्या यहाँ पे देखने का काम कर सकते हो, जो क्रीम आपकी निकलती है, ठीक है। अच्छा अब कहता है लिक्विड है और लिक्विड के अंदर आपने ऐड कर दिया किसको, लिक्विड को ही आपने ऐड कर दिया, लिक्विड के अंदर लिक्विड क्या बन जाएगा, इमल्शन बन जाएगा। ये बहुत सारे एग्जांपल हो सकते हैं, क्रीम हो सकता है आपका, ठीक है, मिल्क हो सकता है, ठीक है, मायो हो सकती है, चीज हो सकता है, ये सारे बहुत सारे एग्जांपल आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ओके। अब है सॉलिड, सॉलिड को ऐड करना है किसके अंदर, लिक्विड के अंदर, लिक्विड ज्यादा है सॉलिड कम है, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, सॉल्यूशन बन जाएगा। ये कुछ भी हो सकता है, पेंट हो गया आपका, जेली होगी, सीवेज हो गया, अलग अलग टाइप के एग्जाम्पल आपके यहाँ पे हो सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से मीठा पानी भी आप एग्जाम्पल ले सकते हो। गैस है, गैस को ऐड करना है किसके अंदर, सॉलिड के अंदर, क्या बन जाएगा, सॉलिड फॉर्म बन जाएगा, ठीक है, ओके। मार्शमेलो का आप यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हो, इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। आगे देखो, आगे देखो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एग्जांपल देखा हमने, गैस को ऐड करना है सॉलिड के अंदर, ये हम कर चुके हैं, ठीक है। लिक्विड को ऐड करना है किसके अंदर, सॉलिड के अंदर, तो ये सॉलिड इमल्शन बन जाएगा, जैसे आपका बटर हो गया, चीज हो गया, इस तरीके से एग्जांपल आप यहाँ पे ले सकते हो। अब सॉलिड को सॉलिड के अंदर ऐड करना है, सॉलिड सॉल्यूशन बन जाएगा, कुछ भी कह सकते हो, जैसे अलोय हमने अभी बनाए थे, अलोय हमने बनाए थे, ठीक है। इस तरीके से हमने क्या देखने का काम यहाँ पे कर लिया है। आई होप आप लोगों को बातें समझ में आई होगी। अब आ जाते हैं किसके ऊपर, टिंडल इफेक्ट के ऊपर। <coughs> अब आप ये समझो कि टिंडल इफेक्ट क्या है। ये जो नजारा है वो देख के आप समझ चुके होंगे कि एक्चुअल में टिंडल इफेक्ट क्या है। देखो आपका पूरा कमरा बंद है, ठीक है, और घरों के अंदर खिड़की दरवाजे हैं, तो कई बार देखा होगा कि जैसे ही सनरेज आ रही है वो सीधी खिड़की दरवाजों से गिर के और आपके घर के अंदर पहुंच रही होती है, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे क्या घर के अंदर क्या पहुंच रही होती है। और इसके अंदर आपको दिखाई देगा कि बहुत सारे डस्ट के पार्टिकल जिग जैग मोशन के अंदर ऐसे घूम रहे हैं, क्लियर है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, टिंडल इफेक्ट कहते हैं। ये शो हो रहा है, ये जो शो हो रहा है ना जिग जैग मोशन के अंदर जो पार्टिकल शो हो रहे हैं इस तरीके से, इसी को टिंडल इफेक्ट कहा गया है। अगर आप कहीं बहुत सारे जंगल टाइप में कहीं पे चले जाओ और जैसे सूर्य उदय हो रहा है तो वहां से भी कुछ ऐसी किरणें आपको आती हुई नजर आएगी, तो ये भी क्या किसको शो कर रहा है, टिंडल इफेक्ट। आई होप आप लोगों को टिंडल इफेक्ट यहाँ पे समझ आ गया होगा।
अब सवाल ये था कि जो टिंडल इफेक्ट है वो कहाँ पे शो होता है, सॉल्यूशन के अंदर, कोलाइड के अंदर, सस्पेंशन के अंदर। तो उसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं और समझने का काम करते हैं कि टिंडल इफेक्ट आपका कहाँ पे शो होता है और कहाँ पे शो नहीं होता। इसके लिए हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया, ठीक है, इसके लिए हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया, क्लियर है। हमने क्या कर दिया, एक सॉल्यूशन यहाँ पे लेने का काम किया और एक टॉर्च ली, ठीक है, और इस टॉर्च को यहाँ पे मारने का काम किया, क्लियर है। <coughs> जैसे हमने यहां पे मारने का काम किया तो आप देखो कि क्या सॉल्यूशन के अंदर, सॉल्यूशन के अंदर यहां पे टिंडल इफेक्ट दिखाई दे रहा है, तो आप कहोगे सर बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। क्यों नहीं दिखाई दे रहा? क्योंकि पार्टिकल बहुत छोटे थे, पार्टिकल बहुत छोटे थे, पार्टिकल बहुत छोटे थे, तो इसके अंदर किसी प्रकार का कोई सस्पेंशन हमें नजर आ ही नहीं रहा। लेकिन कोलाइड के अंदर देखा कि पार्टिकल थोड़े से बड़े हो गए थे, तो इसके अंदर हमें थोड़ा बहुत जिगजैग मोशन क्या है दिखाई दे रहा है, इसलिए क्या ये टिंडल इफेक्ट आपका शो हो रहा है इसके अंदर, ये शो होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है भाई। तो ये शो हो रहा है इसके अंदर, क्लियर है। अच्छा यहाँ पे देखो सस्पेंशन के अंदर पार्टिकल और भी ज्यादा बड़े आ गए थे, वन थाउजेंड और इससे ऊपर आ गए थे या नहीं आ गए थे। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या था, वन से लेकर के वन थाउजेंड तक, ठीक है, इतने बड़े बड़े पार्टिकल आपको दिखाई दे रहे थे। यहाँ पे क्या वन थाउजेंड से भी और ऊपर, ठीक है, और ऊपर पार्टिकल दिखाई दे रहे थे। तो पार्टिकल देखो बड़े बड़े हो गए, तो इनके अंदर जो टिंडल इफेक्ट है वो बहुत अच्छे तरीके से आपको क्या है शो हो रहा है, बहुत अच्छे तरीके से क्या आपको शो हो रहा है, ठीक है। तो जो शो हो रहा है वही क्या है आपका टिंडल इफेक्ट है। तो आप लोगों से सीधा सीधा सवाल पूछा जाता है कि क्या सॉल्यूशन के अंदर टिंडल इफेक्ट आपको दिखाई देता है, तो आंसर आएगा नो, नहीं दिखाई देता। कोलाइडल के अंदर यस दिखाई देता है, सस्पेंशन के अंदर यस दिखाई देता है, ठीक है। ये आपका इस तरीके से हो जाएगा। फटाक से बता दो कि आपको इतनी बातें क्लियर हुई या नहीं हुई, <clears throat> ठीक है। चलो ये चीजें हमने यहां पे देखने का काम किया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देख लिया। अब आ जाता है आपका <clears throat> अलग-अलग तरीके से, ठीक है। ये सारी बातें मैंने बता दी है एग्जाम्पल के तौर पे। अब हम इसी के अंदर देखेंगे कि आपका जो सॉल्यूशन है, ठीक है, कि किस किस तरीके से हम उसके अंदर क्या है और बातें यहाँ पे देख सकते हैं। ये कोलाइडल सॉल्यूशन हो गया, सस्पेंशन हो गया, ठीक है, इन सब की प्रॉपर्टी हम यहाँ पे पढ़ चुके हैं। टिंडल इफेक्ट भी हम यहाँ पे पढ़ चुके हैं। ये टिंडल इफेक्ट का डायग्राम मैंने दिखाया आपको, ये टेबल भी मैंने क्या करवाने का काम कर दिया, ठीक है। ये सारी बातें यहाँ पे हो चुकी है। अब ठीक है, ये भी आ, मैंने करवा दिया कि किसके अंदर दिखाई देगा किसके अंदर नहीं दिखाई देगा। अब आ जाओ वेरियस सेपरेशन टेक्निक, ठीक है, अलग अलग प्रकार की टेक्निक आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है जिनके अंदर बाकी चीजों को आप यहाँ पे देखने का काम कर सकते हो कि सर किस तरीके से, ठीक है। सबसे पहले आती है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन क्या था? इवेपोरेशन के अंदर दो प्रकार की चीजें होगी, एक होगा वोलेटाइल कंपोनेंट, ठीक है, और दूसरा होगा आपका नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट, ठीक है। दो चीजें हैं और उसके अंदर इवेपोरेशन से आपको चीजों को क्या अलग करना है। इसके अंदर आप एग्जाम्पल ले सकते हो सबसे अच्छा किसका, सॉल्ट का, सोल्ट का आप एग्जांपल लीजिए, ठीक है। सोल्ट का जब आप एग्जांपल लेते हो तो वहां पे ई पर इवेपोरेशन की सहायता से आप क्या करते हो, सोल्ट को प्राप्त करने का काम करते हो। कैसे, देखो ये इतना सारा यहाँ पे समुद्र का पानी है, ठीक है, जिसके अंदर सोल्ट भी है पानी भी है, तो ऐसे गड्ढे बना बना के हम छोड़ देते हैं, ठीक है, समुद्र के पानी के, और अलग अलग बाउंड्रीज यहाँ पे लगाने का काम कर देते हैं। कुछ टाइम बाद क्या होता है कि जो पानी है वो आपका उड़ जाता है, ठीक है, भाप की वाष्प के फॉर्म में, ठीक है, स्टीम की फॉर्म में क्या वो उड़ जाता है, क्लियर है। और जो रह जाते हैं क्रिस्टल की फॉर्म में वो क्या रह जाते हैं, <clears throat> वो यहाँ पे रह जाते हैं आपके सॉल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जो वॉलेटाइल था, वॉलेटाइल का मतलब क्या है, जो जिसका इवेपोरेशन हो सकता है, उड़ सकता है स्टीम बन के, तो वो कौन था, वो वाटर था। वो कौन था, वाटर था। और वाटर कैसा था आपका, वॉलेटाइल कंपोनेंट था जो उड़ चुका है, ठीक है। और जो सोल्ट है, जो सोल्ट था आपका, जो नमक था, वो कैसा था, ये नॉन वॉलेटाइल था, ये उड़ेगा नहीं भाई, ये उड़ेगा नहीं। तो आपको क्या मिल गया यहाँ पे, सोल्ट मिल गया। इस तरीके से आप कौन सी प्रोसेस को यहाँ पे देखने का काम कर रहे हो, आप यहाँ पे देखने का काम कर रहे हो कौन सी प्रोसेस, तो सीधी सी बात है इवेपोरेशन। दूसरा आ जाओ सेंट्रीफ्यूगेशन। सेंट्रीफ्यूगेशन की जब भी हम बातें करें तो इसके अंदर क्या होगा, जो भी पार्टिकल है आप उसको यहाँ पे <clears throat> लिक्विड फॉर्म के अंदर क्या अलग करने का काम कर रहा है, ठीक है। कैसे करोगे, तो आप यहाँ पे रोटेटिंग की सहायता से इसको अलग कर सकते हो। किस तरीके से, इसका सबसे अच्छा मैं एग्जांपल लेता हूं कि हमारे घरों के अंदर दूध को क्या है, फेंटने का काम किया जाता है, बिलोने का काम किया जाता है, या फिर जो क्रीम निकाली जाती है वो भी कैसे निकाली जाती है, with the help of a rotating. Cream निकालते हैं ना आप, दूध देने जाते हो फेंट मार के, ठीक है, और उसमें क्रीम निकाली जाती है। कैसे निकाली जाती है, with the help of rotating. Centrifugation की सहायता से वो क्रीम निकालने का काम यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। दूसरा, इसके अंदर क्या होगा कि एक डेंसर पार्टिकल होता है, जो डेंसर पार्टिकल होता है, और दूसरा आपका कैसा होता है, लाइटर पार्टिकल होता है, ठीक है। जो लाइटर पार्टिकल होगा वो ऊपर आ जाएगा, डेंसर होगा वो नीचे बैठ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, चीजें आपकी अलग हो जाती हैं। अच्छा, और भी बहुत सारी एप्लीकेशन है जहां पे यूज किया जाता है, जैसे कि लेबोरेटरी के अंदर डायग्नोस करने के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है, ठीक है, अलग अलग तरीके से। जैसे डायरी का मैंने एग्जाम्पल दे दिया है, ठीक है, डायरी का मैंने एग्जाम्पल दे दिया है कि दूध के अंदर से क्रीम को निकालना, ये आपका एक एग्जाम्पल हो गया। अच्छा, घरों के अंदर जो मशीन है, वॉशिंग मशीन है, कपड़े धोने का काम करती है, वो क्या करती है, जो भी डस्ट पार्टिकल है, मैल है, उसको अलग कर देती है, वाटर को यानी कि अलग कर देती है, कपड़े को सुखाने का काम कर देती है। इस तरीके से आप देखते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो और यूज किया जाता है, सेपरेटिंग फनल। फनल लगा के भी आप क्या है, सेपरेट करने का काम यहाँ पे कर सकते हो। कैसे, दो प्रकार के आपके सॉल्यूशन है, यानी कि ऑयल प्लस वाटर है, ऑयल प्लस वाटर है। तो इसको आप क्या करोगे, मान लो इस तरीके से इस तरीके से, और आपने यहाँ पे क्या लगा दिया, एक फनल लगा दिया, ठीक है। यहाँ पे आपने एक इस तरीके से ये लगा दिया फनल, और यहाँ पे कोई बकेट, बकेट आपने लगा दी, और इसके अंदर क्या है, ऑयल प्लस वाटर है, ऑयल प्लस वाटर है। तो आप इसके अंदर देखो कि जो भी आपका भारी होगा, जो डेंस पार्टिकल होगा, वो आपका कहाँ रहेगा, नीचे इस एरिया के अंदर, और जो लाइट होगा वो कहाँ जाएगा, ऊपर। तो ऊपर कौन आएगा, ऑयल, ऑयल आपका ऊपर रहेगा और वाटर कहाँ पे, नीचे। तो आप क्या करोगे, इस फनल को घुमा दोगे, जैसे ही घुमाओगे यहां से बूंद बूंद निकलना स्टार्ट हो जाएगा क्या, वाटर। और जैसे ही वाटर अलग हो जाएगा, इस फनल को हम बंद कर देंगे, ऊपर क्या रह जाएगा, ऑयल, यहाँ पे ऑयल रह जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से सेपरेटिंग फनल की सहायता से भी आप चीजों को क्या है, अलग करने का काम यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। <coughs> ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल आ सकते हैं, जैसे इसने एग्जाम्पल बता दिया ऑयल एंड वाटर को आप यहाँ पे अलग कर सकते हो। अच्छा, आयरन को आप अलग कर सकते हो, किसके अंदर से कोई भी डस्ट पार्टिकल है, मान लो ये बहुत सारा सॉल्यूशन है, सैंड, सैंड और प्लस में आयरन है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, मैग्नेटिक पद्धति अपनाने का काम करोगे। एक चुंबक को यहाँ पे लेके जाओगे, जैसे ही चुंबक को लेके जाओगे ये जितना भी आयरन है चुंबक के साथ चिपक जाएगा, सैंड अब अलग होगी और चुंबक आपकी अलग होगी। इस तरीके से चीजों को क्या है आप यहाँ पे करने का काम कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोसेस आती है किसकी, आपकी सब्लिमेशन की। सब्लिमेशन के अंदर क्या है कि एक चीज मान के चलो कि किसी चीज के अंदर आपको आपने ऐड कर दिया है किसको, कपूर को, ठीक है, कपूर को आपने ऐड कर दिया है, तो कपूर का क्या होगा, सब्लिमेशन हो जाएगा, ये सीधा गैस के अंदर बदल जाएगा और जो दूसरा पार्टिकल है वो आपका रह जाएगा। इसी तरीके से नेफ्थलीन है, <coughs> डायरेक्ट एयर के अंदर बदल जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे जो भी सॉलिड पार्टिकल है दूसरा वो आपका रह जाएगा और ये नेफ्थलीन आपका उड़ जाएगा। फिर आता है आपका क्रोमेटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी के अंदर क्या है कि आप अलग-अलग तरीके से कलर को सेपरेट करने का काम यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। सेपरेशन दो solute that dissolve the same solvent, same solvent के अंदर अगर ये ऐड हो गया तो आप वहां पे कलर uh, अलग कर सकते हैं। जैसे कि इसने कलर का एग्जांपल लिया, pigment of natural colour and drugs from blood, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा कि uh, कोई इंसान क्या कर लेता है, अल्कोहल ड्रग, यहाँ पे क्या है, दारू पी ली या फिर कोई ड्रग का नशा कर लिया, चिट्टा वगैरह लगा लिया, कुछ और, कैसे पता करने का काम करते हैं, ब्लड का सैंपल लिया, ठीक है, उस ब्लड से अलग करने का काम करते हैं और इस टेक्निक के द्वारा आप यहाँ पे पता लगा सकते हैं कि इसने भाई यहाँ पे शराब पी है या नहीं पी। अच्छा, फिर इसके बाद आता है आपका क्या, डिस्टिलेशन, ठीक है। डिस्टिलेशन के अंदर भी क्या है, आप अलग-अलग तरीके से मिक्सचर को क्या है अलग करने का काम यहाँ पे कर सकते हो उनके बॉइलिंग पॉइंट से। कैसे, देखो आप यहाँ पे ले लो कि अल्कोहल ले लिया आपने और वाटर ले लिया, अल्कोहल है और वाटर है, आप इसको बॉईल कीजिए। अब जो वाटर है इसका बॉइलिंग पॉइंट कब आएगा, 100 डिग्री सेल्सियस पे, लेकिन जो अल्कोहल है इसका आ जाएगा 80 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो जो पहले बॉयल होगा उसको हम अलग कर लेंगे, ये पहले बॉयल होगा तो सीधी सी बात है ये, अ, स्टीम की फॉर्म में उड़ेगा ऊपर और हम इसको कवर कर लेंगे और आपका अलग हो जाएगा, क्योंकि अभी इसका बॉइलिंग पॉइंट आया नहीं है, वाटर बैठा रह जाएगा और अल्कोहल आपका उड़ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या है अलग कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन इसी तरीके से टेम्परेचर के बेस पे आप क्या अलग कर सकते हो, अलग-अलग टेम्परेचर के बेस पे क्या चीजों को आप यहाँ पे अलग करने का काम कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से हमें देखने के लिए मिल जाएगा। अच्छा, क्रिस्टलाइजेशन, जैसे मैंने अभी सोल्ट का एग्जांपल लिया था, ठीक है, सोल्ट का एग्जांपल लिया था, वाटर, वाटर प्लस सैंड, ठीक है, वाटर प्लस सैंड, तो ये भी इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा क्रिस्टलाइजेशन का, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इंप्योरिटी क्या है यहाँ पे अलग करने का काम कर सकते हो, ठीक है, क्रिस्टलाइजेशन के अंदर। Separate the pure solid, uh, in the form of crystallization form solution, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। ओके, इवेपोरेशन की सहायता से आप अलग कर सकते हो, जैसे मैंने अभी बताया था किसके अंदर कि आपका, आ, हमने क्या ले लिया, वाटर ले लिया और सॉल्ट ले लिया, ओके है। ये सारे इसी के बताए गए हैं, जैसे शुगर का बता दिया, ठीक है, ड्राइनेस का बता दिया, ये सारे इसी के एग्जाम्पल क्या है हमारे यहाँ पे बताए हुए, ठीक है। अच्छा, रिवर्स ऑस्मोसिस, ठीक है, इसको क्या कहते हैं हम, आरओ, ठीक है। आरओ की टेक्निक क्या आपकी अपनाई जाती है, आरओ किस तरीके से हमारे घरों के अंदर, हमारे घरों के अंदर जो पानी आप, अ, आरओ से क्या पीने का काम करते हैं, उसी को क्या कहा जाता है, रिवर्स ऑस्मोसिस कहा जाता है। इस पद्धति के अंदर क्या है कि हम इंप्योरिटीज को अलग करने का काम करते हैं और प्योर वाटर आपका इस टेक्निक के द्वारा क्या है आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है, ओके है। ये पूरा प्रोसीजर आपका यहाँ पे इसके अंदर क्या है शो किया गया है, ओके। चलो आगे समझो इसी के अंदर अब आता है कुछ फिजिकल और केमिकल चेंज, ठीक है। फिजिकल चेंज किस तरीके से और केमिकल चेंज किस तरीके से। फिजिकल चेंज की अगर हम बातें करें तो इसके अंदर क्या होगा, इंटर कन्वर्जन होगा किसका, स्टेट का, यानी कि स्टेट ही बदल, बदल जाएगी, ठीक है, ओके है। Physical change because the change occurs without a change in composition and no change in the chemical nature of the substance, ठीक है। केमिकल नेचर के अंदर किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं आएगा, पर सब्सटेंस आपका चेंज हो जाएगा। एग्जांपल है जैसे आइस, वाटर, ठीक है, एंड वाटर वेपर, ओके है। अब देखो <clears throat> फिजिकल स्टेट चेंज हो जाएगी, आइस है, टेम्परेचर बढ़ाओ, वाटर के अंदर बदल गया, वाटर के अंदर बदल गया, केमिकली तो नहीं बदला, फिजिकली उसकी जो शेप है वो चेंज हो गई है। वाटर को आप क्या करो, हीट दो, किसमें बदल जाएगा, स्टीम के अंदर या वेपर के अंदर, ठीक है। रहा तो वही वाटर है ना, केमिकली तो कुछ चेंज नहीं हुआ, पर फिजिकली क्या चेंज हो चुका है, तो आप कह दोगे कि क्या आ गया, फिजिकली चेंज इसके अंदर क्या आ गया। केमिकल चेंज की अगर आप बातें करें तो केमिकल चेंज के अंदर क्या होगा कि जो भी चेंज आएगा केमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर मैटर की, उससे क्या बन जाएगा, एक न्यू सब्सटेंस बन जाएगा, ठीक है। और जो न्यू सब्सटेंस बनेगा उसी को आप क्या कहोगे कि केमिकल रिएक्शन इसके अंदर हुई है। केमिकल रिएक्शन के अंदर एक एग्जांपल लूं, मैंने क्या लिया, मिल्क लिया और मिल्क किसके अंदर बदल गया आपका, कर्ड के अंदर, कर्ड के अंदर। तो देखो इसका यहाँ पे पूरा का पूरा केमिकली रूपांतरण हो चुका है, मिल्क आपका केमिकल यानी कि कर्ड के अंदर चेंज हो चुका है, ठीक है। जैसे कि इसने एग्जांपल दिया है chemical change, hydrogen is colourless, odourless and combustible gas है एक प्रकार की, ठीक है। लेकिन जो हाइड्रोजन सल्फाइड है ये कलरलेस गैस है और with the smell of rotten eggs, ठीक है, जैसे भुने हुए एग की तरह इसके अंदर क्या स्मेल आने का काम यहाँ पे करता है, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल इसके अंदर क्या आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाते हैं, ओके। <coughs> ओके, अच्छा अब देखो यहाँ पे एंटोनियन लेवोजियर, जिनको फादर ऑफ केमिस्ट्री आपका कहा जाता है, उन्होंने यहाँ पे डिफाइन किया था किसको, एलिमेंट को, कि भाई एलिमेंट क्या है, और उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया था। During burning a candle बहुत फिजिकल एंड केमिकल चेंज इसको अंदर हमने देखने के लिए क्या है मिला था। कहता है कि आप एक मोमबत्ती जलाते हो भाई, मोमबत्ती यहाँ पे जलाते हो, ठीक है, तो जो मोमबत्ती है इसके अंदर कैसा चेंज होता है, chemical, chemical and physical. Physical. आपने कहा सर केमिकल और फिजिकल किस तरीके से, तो देखो केमिकल क्या हुआ कि वो यहाँ पे फायर हो गया, जल गया, जो जल गया, जला कौन है, थ्रेड यानी कि धागा, धागा, ठीक है। अब जो धागा जला है क्या आप उसको दोबारा बना सकते हो? आपने कहा सर बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो कैसा चेंज है, केमिकल चेंज है, ठीक है। अच्छा फिजिकल चेंज कैसा है, जो आपका वैक्स था, मोम था, ठीक है, वो पिघल गया है, वो क्या है, पिघला है, पिघला तो आप उसको दोबारा बना सकते हो, दोबारा मोमबत्ती उससे बना सकते हो, तो ये कैसा फिजिकल चेंज है, क्लियर है। तो इसने यहाँ पे बताया कि मोमबत्ती के अंदर दोनों प्रकार के चेंज हो रहे हैं, फिजिकल भी और केमिकल भी, ठीक है भाई। ये आपका चैप्टर था, चैप्टर आपका समाप्त हुआ। आई होप आप लोगों को बातें समझ आई होगी। मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्दी नेक्स्ट चैप्टर के अंदर।